Good morning बच्चों, so आपके सामने Company Locky Book June Edition के लिए आ चुकी है और मैं आपको ये बुक दिखाना चाहूंगा, so जिन बच्चों का exam June 2023 में है वो definitely इस बुक को refer कर सकते हैं Now, I'll show you the book, एक बार आप ये बुक देखेंगे तो आपको दिखेगा कि कितना effort इस बुक में है जैसे तो ये तो पहला basic chapter है उसके बाद से अगर आप आगे आजाएं Share Capital का chapter जैसे अगर हम खोलते हैं तो इसमें हर एक चीज हमने काफी अच्छे ते detail में डाली है Section, Rules और जैसे आपने Shelf Prospectus पढ़ लिया फिर Red Haring Prospectus पढ़ा दोनों के भीच में differentiating points क्या है ये भी हमने बता हैं फिर हमने कोशिश किये थोड़ा सा आपको fun के साथ पढ़ाया जाएं और जैसे कि आप देख सकते हिंदी में भी कहीं कहीं पर हमने explanation डाले हुए So this is the book that you should have आपके और इसमें आपको सबसे important practice के questions मिलते हैं concept पढ़ने के बाद So बच्चों और ये book आप समझ लीजे एक प्रकार से handwritten notes है जैसे हमने बहतरीन feature एक ये introduce कि अब हम चाहते हैं कि बच्चे एक्जाम में section के ताथ subsection भी लिखें तो section और subsection आपको दिखेगा आप ये भी देख सकते हैं इस book में फिर आगी के chapters अगर में देखो हूँ तो टोटल इस book के pages around 478 pages है अब जैसे आप director chapter पर आजाएगे तो director chapter में जैसे हमने पूरी summary डाली है जैसे आप section देख सकते हैं LODR के provision डाले हैं उसके बाद जैसे section 149 अपन ने पढ़ा 149 काफी बड़ा section है क्योंकि इसमें हैं LODR फिर 149 के section or subsection ताकि आप exam में section or subsection सब साथ में लिख सकें तो this is the book और मैं चाहता हूँ मैं उमीद करता हूँ कि जितने विच्चे भी exam लिखें वो लोग ये book से पढ़ें यहां जहां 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 पर प्रोविजन से और इसके बाद sections देख सकते हैं आप और यह चीज आपको पूरी बुक में हर एक जगए uniform basis पे मिलेगी जैसे vacation of office director क्योंकि हमारी intention आपको सिर्फ पढ़ाना का नहीं है हम चाहते हैं कि आप section subsection के साथ proviso number के साथ अपने answers exam में लिखें जहां पर ज़रूरत है हमने चार्ट वगएर के यूस कियें बचों तो अवर ओल यह बुक काफी साथ है यूसफुल है और कुछ चेप्टर अगर मैं आपको देखाऊं तो यह बुक आप अभी order कर सकते हैं और जून के लिए जो self-study students है उनको तो मैं खास कर प्रे-बुक फिर drafting का भी आपको काफी पार्ट मिलता है जो जो company law में drafting वगएर आती है दो sections के बीच में जो similar sections होते हैं उनके बीच में डिफरेंज के हैं जैसे proxy देखिए आप proxy का section देखिए 105 प्रवाइजों कितने section के तो यह summary हो गई हाँ तो यह सारी चीजे फिर cost audit में भी हमने auditor वगएर में भी हमने काफी सारे changes की जैसे कि जब आप section पढ़ते हैं जैसे section 108 section 109 section 110 111 यह चार section तो आपने पढ़ लिए detail में पढ़ लिए सब्सक्राइब के साथ पढ़ लिए उसके बाद अब यह चार sections पढ़ने के वाद आपको summarize way में revise करने तो आपको यह हमने दिया अलग से फिर resolutions वगएर के बारे में section 108 यह आप summaries वगएर देख सकते हैं बचो तो overall आपको काफी मजा आने वाला यह book पढ़के और काफी जाद आपको मिलने वाला है अब क्या होता है सेक्रिल स्टेंडर वन और टू हम पढ़ लेते हैं लेकिन उन दोनों सेक्रिल स्टेंडर में डिफरेंस क्या है क्योंकि कई points दोनों के confusing है तो आप देखे SS1 और SS2 का अलग चार्ट हमने डाल दिया जिससे आपको कोई भी परेशानी बुक का कॉस्ट है 980 रुपीज 980 रुपए की बुक है जिसका प्राइज हम विटेफेक्ट फॉम नवंबर वन इसका प्राइज हम बढ़ाने वाले क्योंगी प्रिंटिंग कॉस्ट काफी बढ़ गए बिकिस यू कन सी दा नंबर ऑफ पेज़ेस बुक में है फिर रेजिस हमें क्वेशन आता है कि इंस्पेक्शन हो सकता है और कौन कर सकते तो यह रजिस्टर के पर हमने स्पेशली ध्यान दिया हुआ है सो बचो ओवर ओल यह बुक आपको पढ़के काफी जादा आनंद मैं हो जाएंगे बचो आप यह बुक पढ़के इसी है तो बहुत सारा इसमें अलग-अलग चीजें यूज की गई है अलग-अलग टेक्नीक्स यूज की गई है definitely you should go ahead with this book and you can order this book from dushyanjan.com या फिर आप हमरे office में call कर सकते हैं 4x8 371 371 4x8 138 555 thank you so much god bless